हेलो दोस्तों, मेरा नाम है चंद्रकांत पांडे और आप देख रहे हैं चंद्रा स्टडी पॉइंट। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल चंद्रा स्टडी पॉइंट पर। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे हाई स्कूल के शब्द रचना तत्व के बारे में, जिसमें से उपसर्ग और प्रत्यय हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे समास। तो समास के बारे में आज हम देख लेते हैं। तो जैसा जैसा कि मैं रोज़ कहता हूँ, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज हम पढ़ेंगे समास के बारे में। उपसर्ग और प्रत्यय के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए या फिर वीडियो के चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। तो प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर हाई स्कूल के सभी विषयों के बारे में मिल जाएंगे। अभी हिंदी चल रहा है तो हिंदी से संबंधित सभी वीडियो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, आप ज़रूर चेक करिएगा। तो आइए हम बढ़ते हैं समास की तरफ। समास पढ़ लेते हैं आज। समास समास में हमको पढ़ने हैं दो, कौन कौन से? द्वंद्व समास और द्विगु समास। आपके सिलेबस में सिर्फ दो हैं, कौन कौन से? द्वंद्व और द्विगु समास। आइए हम देखते हैं द्वंद्व समास। द्वंद्व समास की बात करें तो परिभाषा हो जाएगी समस्त पद में इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं और दोनों पद संज्ञा अथवा उसका समूह होता है। अर्थात जब जो द्वंद्व होता है आपस में जैसा कि नाम से देख सकते हैं, इसमें द्वंद्व विरोध की प्रधानता जैसे दिखाई दे रही है। तो इसमें द्वंद्व जैसे शब्दों जैसे कि हम उदाहरण समझ लें समझ लेते हैं। अब द्वंद्व समास की बात करें तो पाप और पुण्य, जैसा कि परिभाषा में बताया गया है, इसमें इस पद में दोनों पद प्रधान होते हैं। ठीक है, तो इसमें देखेंगे पाप और पुण्य, पाप और पुण्य, पाप पुण्य हो जाएगा, दिन रात हो जाएगा, रा, रात और दिन, सुख दुख, अच्छा बुरा, ये सब द्वंद्व समास के उदाहरण हो जाएंगे। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, पाप पुण्य, पाप और पुण्य, रात दिन, रात दिन। इसमें एक चीज़ की और विशेषता होती है कि इसमें योजक चिन्ह जरूर लगा होता है, तो इसको आप जरूर याद रखिएगा, भूलिएगा मत। फिर उसके बाद हम अगले समास की बात करें तो हो जाएगा द्विगु समास। द्विगु समास की बात करें तो परिभाषा हो जाएगी जिस समास का प्रथम पद संख्यावाचक और अंतिम पद संज्ञा हो उसे द्विगु समास कहते हैं। ठीक है, जिस समास का प्रथम पद संख्यावाचक हो और अंतिम पद संज्ञा हो उसे द्विगु समास कहते हैं। अब परिभाषा की बात करें तो त्रिफला, त्रिकोण, पंचपाल, तीन फलों का समाहार। त्रिकोण, त्रिकोण हो जाएगा तीन कोण, पंचपाल पांच पालों का समाहार। ठीक है, तो ये था समास। कौन समास में कौन कौन पढ़ने हैं आपको? द्वंद्व समास और द्विगु समास, ये भूलिएगा मत। आप सिर्फ आप इतना ही आपकी वीडियो में। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे तत्सम और पर्यायवाची शब्द। तत्सम और पर्यायवाची शब्द अगले एक ही वीडियो में लेने का प्रयास करूंगा। तो देखते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर करते रहिएगा। धन्यवाद।